नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोस्तों आप लोगों ने एक कहावत सुनी होगी, स्टॉक मार्केट सभी का है, कोई भी इसके अंदर आकर इन्वेस्टमेंट कर सकता है और इधर से अच्छा खासा प्रॉफिट कमा के ले जा सकता है। लेकिन क्या ये रियलिटी है? आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे तो जो लोग रहते हैं इधर से स्टॉक मार्केट से एक अच्छा प्रॉफिट लेकर जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग रहते हैं जो स्टॉक मार्केट से इधर दोस्तों नेगेटिव रिटर्न यानी लॉस करके जाते हैं। उसके पीछे बिहाइंड द सीन क्या कभी आपने सोचा? दोस्तों इसका डायरेक्टली मतलब ये है कि भैया जो लोग नए आते हैं या स्टॉक मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो हमारे जो मार्केट के अंदर अभी हो क्या रहा है, कौन से स्टॉक का फ्यूचर आगे जाकर अच्छा होने वाला है, गवर्नमेंट की क्या गाइडलाइन है, हमारे देश के अंदर जो नए नए प्रोजेक्ट क्या हो रहे हैं, क्या क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्या क्या डेवलपमेंट है, वो सब चीज़ के बारे में इधर रिसर्च नहीं करते हैं और इसी वजह से उनको इधर लॉस होता है। दोस्तों अगर हम एग्जांपल लेकर चलते हैं, आज के समय में आप लोग देख रहे होंगे हमारे देश में एयर पोल्यूशन बहुत ही तेज गति से बढ़ता हुआ जा रहा है और इसी वजह से हमारे देश में जो ई व्हीकल है, यानी ईवी अगर व्हीकल की बात करते हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल है, उनका दोस्तों डिमांड और सप्लाई इधर कंटिन्यू अगर हम ग्राफ देखेंगे बहुत स्ट्रॉन्ग गति से इधर आगे की ओर बढ़ रहा है। और अगर हम डायरेक्टली इसमें बात करें भैया जो ईवी व्हीकल है, अगर इसका हम फ्यूचर देखते हैं तो वो भी एक स्ट्रॉन्ग फ्यूचर है। और साथ में जो इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने भी बहुत अच्छे अच्छे स्टेप ले रखे हैं ई व्हीकल के लिए, प्रमोट किए जा रहे हैं जगह जगह पर कि भैया ज़्यादा से ज़्यादा ई व्हीकल आप लीजिए। और आपने भी देखा होगा, आप स्कूटी ले लीजिए, बाइक ले लीजिए, गाड़ियाँ ले लीजिए, मैक्सिमम अभी आपको जो नई है वो ई व्हीकल में आपको दिखाई देंगे। अगर हम ओवरऑल देखते हैं यानी भैया जो ई व्हीकल है आने वाले फ्यूचर में इसका जो अगर हम बात करें डिमांड और सप्लाई बहुत तेज गति से बढ़ेगी और इसका फ्यूचर भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो क्या हमें ई व्हीकल के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? मेरे हिसाब से बिल्कुल करना चाहिए। इधर दोस्तों आपके पास दो ऑप्शन मिल जाते हैं, या तो आप डायरेक्टली जो ई व्हीकल जो कंपनियां बनाती हैं उनके स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, या फिर जो ई व्हीकल से रिलेटेड जितनी जो असेसरीज है जैसे चार्जर हो गया और बहुत सारी जो सप्लाईज रहती है उन कंपनियों के अंदर भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, क्योंकि इनका फ्यूचर आने वाले समय में बहुत ही स्ट्रॉन्ग होने वाला है। तो दोस्तों इसी से रिलेटेड ई व्हीकल से रिलेटेड मैं एक जो मेरी फेवरेट कंपनी है वो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा दोस्तों, वो है सर्वोटेक स्मार्ट पावर सॉल्यूशन, जो मैं अभी आपको इनके जो टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करूँगा। तो साथ में इनका दोस्तों अभी एक मीडिया रिलीज भी आया है, जिसका जो ये मीडिया रिलीज है इसका एक स्ट्रॉन्ग इंपैक्ट इधर फ्यूचर में इस स्टॉक के ऊपर देखने को मिलेगा। तो चलिए मैं लेकर चलता हूँ आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन पर और पॉइंट बाय पॉइंट इधर जो स्टॉक है इधर क्लियर करते हैं कि भैया किस लेवल के ऊपर हमें बाय करना चाहिए, किस लेवल के ऊपर हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए और कहां तक हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि मैं इधर मेरी जो लैपटॉप स्क्रीन है मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूं, मैं इधर टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करने से पहले जो कंपनी की तरफ से जो मीडिया रिलीज है इधर मैं उसको इनकोड कर लेते हैं। देखिए इधर जो कंपनी है यानी कि जो सर्वोटेक स्मार्ट पावर सोल्यूशन है, इन्होंने जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को इधर इन्फॉर्म किया है, कंपनी को बहुत बड़ा ऑर्डर इधर मिला है। देखिए आपको पता है कि जो ई व्हीकल रहते हैं उससे रिलेटेड और भी एसेसरी रहती है, और सबसे जरूरी क्या रहता है भैया ई व्हीकल का चार्जिंग सॉल्यूशन। यानी आपको पता है कि जैसे और गाड़ियों में पेट्रोल और डीजल डलता है तो भैया जो ई व्हीकल रहते हैं उनको चार्ज भी करना पड़ता है। तो इससे रिलेटेड दोस्तों जो बीपीसीएल है यानी भारत पेट्रोलियम जो कॉरपोरेशन लिमिटेड है उन्होंने बहुत बड़ा ऑर्डर इधर सर्वोटेक कंपनी को दिया है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि 3 नवंबर 2022 को Servotech power system limited and NSE listed leading manufacturer of EV charging solution has been awarded a major product Bharat petroleum corporation limited. और इनको दोस्तों ऑर्डर मिला है कि भैया जो 800 यूनिट्स हैं डीसी फास्ट ईवी चार्जर की, वो हमारे देश में अलग अलग जगह पर यानी डिफरेंट लोकेशन पर ये इस्टेब्लिशमेंट करना है नेक्स्ट चार महीने के अंदर। और अभी जो दोस्तों इसका काम है शुरू हो गया है दिल्ली के अंदर, आप लोग देख रहे होंगे जो ऑलरेडी इसके ऊपर वर्क है दिल्ली के अंदर इधर है इनिशिएट हो चुका है, जिसकी जो कॉस्टिंग बताई जा रही है वो है छियालीस पॉइंट दो करोड़ रुपए की। और ये कंप्लीट करने का दोस्तों जो एक्सपेक्टेड टाइम दिया गया है 31 मार्च 2023 का है। और जो प्रोजेक्ट है वो जो हमारे देश में अलग-अलग जगह पर जो पेट्रोल पंप्स है, जो हमारे देश की जो मेजर मेजर जो सिटीज़ है उनके अंदर पेट्रोल पंप के आसपास दोस्तों जो ये ईवी चार्जर्स है सर्वोटेक द्वारा इधर इस्टेब्लिशमेंट किए जाएंगे, यानी उधर लगाए जाएंगे। 800 यूनिट्स कम नहीं होते दोस्तों, 800 यूनिट की जो इधर भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड है उनके द्वारा दोस्तों जो इसकी सप्लाई है और इंस्टॉल करने का जो पूरा काम है वो Servotech Power Solution को दिया गया है। और 31 मार्च का अगर देखेंगे तो दिल्ली में काम स्टार्ट हो गया, जिसकी जो छियालीस करोड़ से भी ज़्यादा अमाउंट का जो वो है, और 31 मार्च 2023 को दोस्तों ये कंप्लीट होने का बोला गया है। लोग देख रहे होंगे कि भैया जो इतना बड़ा ऑर्डर जो सर्वोटेक को मिला है तो फ्यूचर में इस कंपनी का जो स्टॉक है आगे जाकर इसके ऊपर कितना ज़्यादा जो बहुत ही अच्छा इंपैक्ट पड़ने वाला है। अगर आज की डेट में दोस्तों हम सर्वोटेक का जो स्टॉक देखते हैं, देखिए जो Servotech Power System लिमिटेड इसका जो स्टॉक है एक सौ अड़सठ रुपये पचानवे पैसे पे इधर क्लोजिंग दी है। अगर हम ओवरऑल देखते हैं तो पाँच परसेंट का इधर अपर सर्किट है जो स्टॉक ने एक ही दिन के अंदर लगा दिया है। और उसके बाद अगर आप इसका चार्ट देखोगे एडवांस चार्ट, वो मैं आपको बाद में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम जो स्टॉक के फाइनेंशियल देख लेते हैं। देखिए अगर आप फाइनेंशियल देखेंगे तो देखिए फाइनेंशियल में अगर मैं स्टैंड अलोन देखता हूँ तो 2021 में जो कंपनी का रेवेन्यू अठासी करोड़ था, अभी 2022 में 133 करोड़ हो गया है। यानी अगर अप्रोक्सीमेट देखिए 40 से 50 परसेंट के अप्रोक्सीमेटली इधर जो है रेवेन्यू जंप किया है। नेट प्रॉफिट भी अगर आप देखेंगे तो 2022 में 3 करोड़ का है। अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं तो देखिए 2021 में 2.44 था, लेकिन 2022 में 7.98 हो गया है। और अगर डेट टू इक्विटी देखते हैं तो 2022 में कंपनी ने अपनी जो डेट है वो भी कम किया है। और अगर आप दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो देखिए अभी पब्लिक के पास है जो प्रमोटर के पास इधर 69.03 है, और अगर आप पब्लिक के पास देखेंगे तो 30.98। साथ में दोस्तों इधर प्रमोटर ने इधर अपनी जो प्रीवियस कोई भी प्लेजिंग नहीं की है, क्योंकि अगर प्रमोटर अगर प्लेजिंग नहीं करते हैं तो इसका पॉजिटिव इंपैक्ट स्टॉक के ऊपर देखने को मिलता है। एडवांस चार्ट की बात कर लेते हैं, देखिए इधर एडवांस चार्ट मैंने ओपन कर रखा है। अगर इस लेवल के ऊपर देखोगे कि लगभग 30 जून 2021 के आसपास जो ये स्टॉक है सत्रह रुपये पे ट्रेड कर रहा है, यानी अभी डेढ़ साल ही हुआ है। तो डेढ़ साल बाद अगर आप देखोगे स्टॉक इधर एक सौ अड़सठ रुपये यानी एक सौ उनहत्तर रुपये पर पहुंच गया, यानी 700 परसेंट से ज़्यादा का जो स्टॉक ने है मात्र डेढ़ साल में रिटर्न दे दिया। 700 परसेंट दोस्तों मायने रखता है। अगर हम सपोर्ट की बात करते हैं, देखिए इस लेवल के ऊपर अगर हम बात करूं एक सौ रुपये एक सौ बावन रुपये के आसपास सर्वोटेक इधर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना रहा है। और अगर हम रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो जो रेजिस्टेंस है एक सौ नब्बे रुपये के आसपास जो स्टॉक है इधर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना रखा है। तो मेरी अगर मैं बात करूं तो दोस्तों जैसे ये जो ये रेजिस्टेंस है एक सौ नब्बे रुपये का जल्दी तोड़ देगा तो इसके पास जो स्टॉक है बहुत ही तेज गति से आगे ऊपर जाने की उम्मीद है, क्योंकि भैया जो एक नया ऑर्डर भी कंपनी को मिला है और साथ में कंपनी के जो मेरे को फाइनेंशियल है वो मेरे को टेक्निकल और फंडामेंटल दोनों स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहे हैं। तो मुझे लगता है अगर हम बाई की बात करें तो इस लेवल के ऊपर जो आज की डेट में स्टॉक ट्रेड हो रहा है इस लेवल के ऊपर इधर हम बाइंग बना सकते हैं। इधर सेल की मैं सलाह नहीं दूंगा, अगर आपके पोर्टफोलियो में आप इसको होल्ड करके रखिएगा। अगर दोस्तों दोबारा से फिर हम मीडिया रिलीज के ऊपर आते हैं तो मैं एक बार फिर आपको इधर क्या है रिकन्फर्म करवा देता हूं। भैया इधर जो भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी बीपीसीएल ने इधर 800 यूनिट जो डीसी चार्जर है, जो फास्ट चार्जर है, ईवी चार्जर, उनका इधर जो दोस्तों जो टेंडर है यानी उनको लगाने का, इंस्टॉल करने का जो काम है हमारे फेवरेट स्टॉक सर्वोटेक को दिया गया है। और अगर दिल्ली की बात करते हैं तो 46.2 करोड़ का जो है इधर जो प्रोजेक्ट है वो काम पर लग गया है, जिसका जो कंप्लीशन है 31 मार्च 2023 रखा गया है। और आने वाले समय में बहुत ही जल्दी जो और और मेन जो मेजर सिटीज़ हैं, जो पेट्रोल पंप है उनके आसपास या पेट्रोल पंप के अंदर इधर जो ईवी चार्जर्स है सर्वोटेक कंपनी द्वारा बहुत ही जल्दी इंस्टॉल किए जाएंगे। फाइनली दोस्तों ये थी main update Servotech limited company की तरफ से। फाइनली दोस्तों आपको ये स्टॉक कैसे लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई कमेंट है तो मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।